अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे हैं आप सब? अभी इस वीडियो में बात करेंगे सऊदी अरब की बहुत सारी ज़रूरी न्यूज़ है, खासकर अजनबी भाई जो टैक्सी चलाते हैं उन लोगों के लिए बैड न्यूज़ है। और हज सीज़न को लेकर अपडेट है, रियाद से अपडेट आई है। जद्दा से मक्का सिर्फ पाँच मिनट में आप जा सकेंगे, रियाद से जद्दा आप 46 मिनट में जा सकेंगे। बहुत सारी न्यूज़ है, वीडियो को पूरा देखिएगा, नहीं तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो शेयर कीजिएगा। फेसबुक पेज पे देख रहे हो तो हमारे पेज को फॉलो भी ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि ये हमारा नया पेज है। और कुछ पूछना हो तो मुझे comment कर सकते हैं, या आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज भी कर सकते हैं, या यूट्यूब फेसबुक कहीं भी देख रहे हो तो हाल समाचार ठीक ठाक है, कैसे हो आप सब, ठीक हो? एक आध comment कर दिया करो यार, आप लोग बिना comment किए चले जाते हो। comment करने में क्या लगेगा, आप लोग comment कर दिए हो अच्छा लगता है। आपके comment करने से ना थोड़ा सा वो हो जाता है, मतलब कि जो रीच होती ना चैनल पे वो ज़्यादा हो जाती है comment और लाइक से। बाकी खैर आप लोगों का मन कीजिए ना कीजिए। सबसे पहले न्यूज़ मैं आपको शेयर करना चाहूँगा, जो कि आज की जो न्यूज़ है सबसे पहले मैं आपको शेयर करूँगा। जद्दा से मक्का सिर्फ पाँच मिनट में आप जा पाएंगे। सऊदी अरब के किंग कौन है? किंग तो खैर आपको पता है मोहम्मद बिन सलमान है, लेकिन ये प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान जो आप देख सकते हैं हाइपर लूप वाले के साथ में खड़े हैं, जो कि ये हाइपर लूप ट्रेन है। हाइपर लूप टेक्नोलॉजी के थ्रू आप बहुत ही आराम से और आसान तरीके से जद्दा से Mecca, Riyadh, Kuwait, Dubai, Abu Dhabi, Muscat जा सकेंगे मात्र एक डेढ़ घंटे के अंदर अंदर। रियाद से दुबई आप 51 मिनट में जा सकेंगे हाइपर लूप टेक्नोलॉजी से। मतलब सऊदी अरब जो है नियोम सिटी को लेकर और अपने सऊदी के पूरे वर्ल्ड, खासकर सऊदी का वर्ल्ड, सऊदी वर्ल्ड मतलब सऊदी अरब की भी जितनी भी सिटी है, मैं सिर्फ उसकी बात कर रहा हूँ, सिर्फ सऊदी वर्ल्ड मतलब सऊदी अराबिया जितना भी पूरा है सबको कवर करने के लिए नियोम सिटी की तरफ से स्पेशली ये जो अपडेट्स आई है ये कनेक्ट करेगा हाइपरलूप ट्रेन, जिससे लोगों को बहुत ही आसान होगा चलना। चलना इतने में तो बंदा बाइक से चाय नाश्ता करके आता है, इतने में तो मक्का पहुंच जाएगा, एक घंटे में दुबई पहुंच जाएगा सऊदी अरब से। क्या बात है, कैसा लगा आपको अपडेट comment कीजिएगा। टैक्सी चलाने वाले देख सकते हैं, टैक्सी सेवा में सऊदीकरण पर लागू होगी पाबंदियां, मजलिस सूरा की तरफ से कहा गया है। तो मैंने कहा कि टैक्सी चलाने वाले लोगों के लिए बैड न्यूज़ है, वीडियो को पूरा देखिए, अभी तक न्यूज़ मैंने सही से बताई नहीं है। मजलिस सूरा, जैसे कि मजलिस सूरा के अंदर में मान लो पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, सौ जो मंत्री होते हैं ना, पूरे सऊदी अरब के हर एक इलाके के मंत्री होते हैं, जैसे अपने यहाँ संसद भवन होता है उस तरीके से। शूरा में कहा गया है कि सऊदी सदस्यों ने बस और ट्रक, मतलब बस और ट्रक चलाने वाले सभी लोगों को स्पेशल ट्रेनिंग दी जाएगी, स्पेशल ट्रेनिंग दी जाएगी और उनको ऐप दिया जाएगा स्पेशली।
और कहा गया है, यहाँ पर बात तो बहुत सारी है लेकिन शॉर्टकट में बता रहा हूँ। कहा गया है कि टैक्सी नियमों को लागू करने में सख्ती ज़रूरी है और कहा गया है कि सऊदीकरण पर प्रतिबंध लागू किया जाना चाहिए। मतलब सऊदी जैसन जो हो रहा है, अजनबी लोगों को हटाया जा रहा है टैक्सी चलाने से, चला रहा है वो सऊदी जो है पहले वो काम नहीं कर रहा था, लेकिन जो टैक्सी सऊदी चला रहा है वो टैक्सी कोई अजनबी चला रहा था, उस अजनबी को हटा के सऊदीकरण किया गया है। तो इस पर ये बोल रहे हैं कि बैन लगाना चाहिए। मैंने बैड न्यूज़ कहा था, जी नहीं, ये गुड न्यूज़ है। मतलब सऊदी जैसन अगर हो रहा है टैक्सी डिपार्टमेंट में वो नहीं होना चाहिए, उस पर बैन लगना चाहिए। बट देखते हैं, इनकी न्यूज़ उल्टी फुल्टी भी हो सकती है, क्या पता मैं ही उल्टा बता रहा हूँ। तो ये है सऊदी जैसन को लेकर के अपडेट। अगर आप टैक्सी चलाते हो तो आपके लिए बड़ी अपडेट है। और इनको पार्किंग की भी सुविधा की जाए, स्पेशली पार्किंग भी दिया जाए इन लोगों को। और जी जितने भी लोग हैं जो छोटे मोटे टैक्सी वगैरह चलाते हैं, सबको एक स्पेशल ट्रेनिंग दी जानी चाहिए। मजलिस सूरा की तरफ से कहा गया है कि ट्रक और बस चलाने वालों को स्पेशल टेस्ट कराया जाए, टेस्ट किया जाएगा, स्पेशल ट्रेनिंग दी जाए, क्योंकि इनकी वजह से एक्सीडेंट ज़्यादा होता है। और जो टैक्सी चला रहे हो आप सऊदी अरब के अंदर में, जो टैक्सी आप चला रहे हो, क्या पता आने वाले दिनों में आप ना चलाओ सऊदी जैसन के चक्कर में। तो गुड न्यूज़ है, बैड न्यूज़ नहीं है, मैंने ऐसा ही कहा। हो सकता है आने वाले दिन का इन्होंने अभी बात की है, फाइनल नहीं है, इसलिए मैंने बैड न्यूज़ कहा, क्योंकि गुड न्यूज़ है नहीं सही से, क्योंकि इन्होंने बात कही है, हमने बात छेड़ी है कि जो सऊदीकरण किया जा रहा है, सऊदी जैसन किया जा रहा है टैक्सी लाइन में, वो ना किया जाए। लेकिन देखते हैं इस पर क्या अपडेट्स आती है, आगे और भी अपडेट्स आएगी तो हम आपको ज़रूर शेयर करेंगे। अगली अपडेट जो कि सऊदी एयरपोर्ट पर ज़बरदस्त चेकिंग हो रही है। मैंने थंबनेल पे पहले लिखा कि हज पे आप आ रहे हैं तो स्पेशल न्यूज़ आप लोगों के लिए है। जितने भी देश से लोग आ रहे हैं, सऊदी अरब में चौदह हवाई अड्डा है और जितने भी जो भी चेक पोस्ट है, चाहे वो पानी का हो, चाहे वो रोड का हो, चाहे वो ज़मीनी रास्ता हो या समुद्र का रास्ता हो या हवा ऊपर से घूमने वाला रास्ता हो, मतलब हवाई रास्ता हो, सभी जगहों पर पाबंदी लगा दी गई है, ज़बरदस्त चौकसी लगा दी गई है। मंत्रालय का कहना है कि कोशिश यह है कि हज के मौसम में कोई भी बीमारी या महामारी बीमारियों को फैलने से रोका जाए और एक और बीमारी से बचना भी चाहिए कहीं, इसलिए एयरपोर्ट पर ज़बरदस्त चेकिंग हो रही है। यही मेन कारण है खासकर। और कार्टून वगैरह लेकर जा रहे हो आप इस सऊदी से इंडिया, तो कार्टून में सामान लेकर मत जाना, वरना आपको अस्सी नब्बे रियाल का चूना लगेगा एयरपोर्ट पे। कार्टून एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं ये सऊदी के एयरपोर्ट पे, ध्यान रखिएगा। कार्टून लेकर मत जाइएगा, वरना कार्टून की वजह से आपको प्रॉब्लम हो सकता है। आपने अच्छे से सेट कर लिया, वहाँ पे कार्टून में सामान बिखर गया तो दिक्कत हो जाएगा। कल भी मैंने रियाद में, रियाद में लगभग चालीस लाख से भी ज़्यादा दवाइयाँ पकड़ी गई हैं। चालीस लाख दवाइयाँ ये सऊदी में पहुँचा कैसे?
और आपको ताज्जुब होगा कि ये 40 लाख दवाई जो है स्पेशली ये कवर करने कुछ कौन लेकर आया था? अजनबी लेकर आए थे। जी हाँ, अजनबी लेकर आए थे और सऊदी, मिस्र, सूडान के लोग लेकर के आए थे। इन सब को गिरफ्तार किया गया है। अगली अपडेट जो कि आप पार्किंग का देख रहे हो यहाँ पे स्पेशल। अगली अपडेट, अब जो है स्कूल शायद बंद हो चुका है, 20 अगस्त से शुरू होगा नया क्लासरूम सऊदी अरब के अंदर में। 20 अगस्त से नया क्लास शुरू होगा। अगली अपडेट में शेयर करूंगा। सऊदी अरब की जो आबादी है, कुल आबादी 3 करोड़ 21 लाख है, जिसमें इकतालीस पॉइंट छः फीसदी विदेशी हैं। 3 करोड़ 21 लाख लोग सऊदी के शहर में हैं। और आपको बता दूं, रियाद में लगभग 86 लाख लोग रहते हैं। रियाद शहर में 86 लाख लोग रहते हैं। ये थी कुछ न्यूज़ जो आपको मैंने शेयर किया है। अभी भी कुछ न्यूज़ बच गई है, आपको मैं शेयर करूंगा कल। पार्किंग और ट्रैफिक रूल का नया कानून आया है, उस पर वीडियो बनाऊंगा सुबह दोपहर में, तो आप लोग देखेंगे। वीडियो को शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। कार्टून वाली बात को फेक मत समझिएगा, वरना प्रॉब्लम आपको रास्ते में होगा। फटाफट से फॉलो कर लीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।